सबसे पहले हम बात करेंगे स्वेम स्तन परिक्षन या सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में तो सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन या स्वेम स्तन परिक्षन क्या होता है यह एक तरीका होता है जिससे हम खुद अपने स्टन को एक्जामेन कर सकते हैं, देख सकते हैं, अगर उसमें कुछ भी हमें ऐसा लगता है, जो चिंता जनके हम अस्पताल जल्ली पहुँच सकते हैं. स्वेम्स्तन परिक्शन इया सेलफसे मेेनेशन करने का सबसे ज़्यादा सही समय होता है, это एक अवदे बाद क्युक्योंकि उस समय जो ब्रेस्ट होती है सबसे ज़्यादा सफ़ कनुस्टन vaya%, इस थिती में कोई भी लंप गठान ब्रेस्ट में होगी, तो हमें वो जल्दी पता लगेगी, जो महिलाएं मेनोपॉस में जा चुकी है, याने की जिन महिलाओं के महीने आने बंद हो गए हैं, उन्हें महीने में एक दिन जरूर बांथना चाहिए, अपना स्टन एक्जामेन करने के लिए, स्टन एक्जा अपना स्टन एक्जामेन करना है, उंगलियों का गूदा या पल्प और फिंगर को स्टन पे गोल-गोल गुमा के देखना है, कोई भी गठान या अबनॉर्मालिटी अगर आपको महसूस हो तो अपने डॉक्टर से संपर करना है, कौन से ऐसे साइन होते हैं, जो हमें पता अपने सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनिशन पे जिसको लेकर हमें डॉक्टर से जरूर मेलना चाहिए, तो पहला साइन रहता है कि स्टन में कोई भी गठान या लंप आपको महसूस हो तो अपने डॉक्टर से जरूर मेले, जरूरी नहीं है कि इस गठान में कोई दर्द हो, क्योंकि stun cancer अपने initial stage में याने शुरुवाती stage में दर्द नहीं देता है या उसमें कोई pain नहीं देता है दूसरा sign रहता है कि आपके जो stun के उपर की चमडी है या skin है उसमें आपको ही change महसूस कर रहे है जैसे कि कोई लाली पन आ रहा है इस प्रन के उपर जो आगे का निपल है निपल अंदर की और धस रहा है या किसी एक तरफ जादा खिच रहा है इसके अलावा जो और science होते हैं जिससे हमें पता लग सकता है कि cancer के ये लक्षन है जो कि बहुत common होते हैं जैसे कि वजन कम होना भूखना लगना लेकिन ये सब थोड़ी देरवाधी स्टेज में आता है सबसे पहले हमें गठान मैसूस हो सकती है उपरवाधी चमणी में कोई चेंजिस दिख सकते हैं या निपल में कोई चेंजिस दिख सकते हैं